खोलते हैं, देखते हैं कि आखिर phoenix ultra fireboltt की तरफ से आखिर ऐसा क्या खास है। देखो प्राइस तो बहुत कम है, ये तो हम जानेंगे ही वीडियो में, लेकिन सबसे पहले थोड़ा सा रॉ अनबॉक्सिंग देख लेते हैं कि आखिर पैकेजिंग कैसा है। चलिए, तो ये कुछ इस तरह दिखता है। ओके, तो इसको हम साइड में रखते हैं। fireboltt की ब्रांडिंग एंड then साथ में ये है बॉक्स जो कि स्मार्टफोन अनबॉक्सिंग की एक्सपीरियंस देता है। हालांकि ऐसा कुछ खास है तो नहीं, लेकिन हाँ चलिए एक साथ मैंने सब कुछ खोल दी। ओके, एक एक करके देखते हैं। यहाँ पे लिखा है do not use fast charger charging adapter to charge your smart watch. Okay, यहाँ पे वार्निंग दिया गया है कि ज़्यादा फास्ट चार्जिंग मत दीजिए इसको, ठीक है। ओके, तो ये है हमारा वायर मैग्नेट के साथ और हम इसको इस तरीके से चार्ज में प्लग इन कर सकते हैं। ओके, कोई बात नहीं, इसको हम साइड में रखते हैं। और ये है बैंड जो कि मेटल की है, ठीक है। मुझे तो पहले शुरुआत में ये लगा कि शायद ये मेटल की ना हो, लेकिन ये मेटल की है। थोड़ा सा डीपली आप लोग देखें, फिर हम रिव्यू की ओर आगे जाते हैं। अनबॉक्सिंग बहुत ही क्लोज था, है ना। सीधे मुद्दे की ओर आगे जाते हैं। देखो ये one of the best smart watch है शायद जो मैंने अभी तक देखा। देखो वो जो अनबॉक्सिंग आप लोगों ने देखा वो दो दिन पहले मैंने शूट किया था गाइस। तो अब जो दो दिन यूज करने के बाद जो मैं आपको बताने वाला हूं ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। देखो fireboltt की ये जो Watch है ना, fireboltt phoenix ultra, इसके ऊपर कुछ शॉर्ट वीडियोस मैंने देखा यूट्यूब में खरीदने से पहले, और वहां पे देखा कि ज्यादातर ऑलमोस्ट सभी लोगों ने ये कहा है कि ये एकदम घटिया Smartwatch है। तो इसीलिए मैंने इसको परचेस की, क्योंकि लाइव देखना है कि आखिर घटिया क्यों है। क्योंकि मैंने जब जो रिव्यू चेक की अमेजन पर या फिर फ्लिपकार्ट पे जहां से मैंने खरीदा है, वहां पर मैंने देखा कि नहीं, लोगों ने बहुत ही अच्छा कहा उसके जो एक्सपीरियंस है उसको। तो मेरा बहुत ही मूड हुआ कि चलो खरीद लेते हैं और आपको एक अच्छा खासा वीडियो बनाकर देते हैं कि ये जो Smartwatch है कितना वैल्यू फॉर मनी है। और इसके ऊपर मैं तीन वीडियोस लाऊंगा, ये पहला पार्ट है, तो देख लीजिए, इसी वीडियो से डिसीजन ले पाओगे कि क्या खरीदना है या फिर नहीं खरीदना है। ओके, तो आगे जाते हैं। मेरा नाम है बाबू, शुरू करते हैं। देखो जिस प्राइस के साथ ये आता है उस प्राइस में ये स्टील बॉडी के साथ आता है, जो कि एक प्लस पॉइंट है। सेकेंड थिंग, 1.39 इंचेस की एक बेसिक टीएफटी डिस्प्ले हमें देखने के लिए मिल जाएगा। लेकिन टीएफटी डिस्प्ले होने के बाद भी ये आपको ऐसा महसूस नहीं कराएगा कि नहीं ये एक घटिया टाइप की डिस्प्ले है, नहीं, अच्छा खासा दिखता है, ठीक है। एक खास बात यह है कि IP67 rating के साथ आता है। मैं यहाँ पे ओवरव्यू आपको दे रहा हूं बॉडी की, ठीक है। नेक्स्ट बात करते हैं तो यहाँ पे जो आप स्ट्रैप देख रहे हो ये भी मेटल की है, और मेटल होने के बाद भी ये ऐसा नहीं कि बेंड हो जाता है, मतलब इसके हर पॉइंट में आप जो है ना इसको कर्व कर सकते हो, ठीक है। मतलब ऐसा नहीं है कि आपने कर्व की तो कुछ जगहों पे शायद बेंड हो जाए और दिक्कत आ जाए, नहीं, ऐसा कुछ भी नहीं होता है। लेकिन जो चार्जिंग केबल है वो बहुत ही वीक है, यस, थोड़ा बहुत नहीं, बहुत ज्यादा वीक है। और मुझे लगता है कि अगर आप उसको केयर ठीक से नहीं करोगे तो शायद वो खराब हो सकता है, ठीक है। Watch चार्ज होने के बाद आपको ध्यान से रखना होगा ताकि खो ना जाए और वो मतलब ना टूट जाए, ठीक है।
नेक्स्ट बात करते हैं, यहाँ पे जो स्ट्रैप दिया गया है ना, मैग्नेटिक स्ट्रैप दिया गया है जो कि फिट होता है और स्ट्रॉन्ग है बहुत ही। ये जो मैग्नेट है ना बहुत ही ज्यादा स्ट्रॉन्ग है, ये फिट हो जाता है, कोई भी ऐसा कोई मेजर इशू नहीं है। डिस्प्ले की बात करें, जैसे मैंने शुरू में आपको कहा कि टीएफटी डिस्प्ले है, लेकिन जो बेजल है ना वो थोड़ा सा थिक है, बहुत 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 ज्यादा नहीं, हाँ स्टैंडर्ड लगता है, ना कि बहुत ही थिन है और ना तो बहुत ही थिक है, मतलब स्टैंडर्ड लगता है, ठीक ठाक है, ठीक है। 240 बाई 240 की एक डिस्प्ले है और मैक्स ब्राइटनेस है 320 निट्स। अब ब्राइटनेस की बात करते हैं, क्या आउटडोर कंडीशन में ये दिखता है? तो हाँ गाइस, ये दिखता है, बहुत ही अच्छा दिखता है, मतलब आपको इशू नहीं मिलेगा, डायरेक्ट सनलाइट के नीचे आपको दिखेगा, कोई भी इशू वगैरह देखने के लिए नहीं मिलेगा। फिर बात करते हैं चार्जिंग की। चार्जिंग में जैसे मैंने आपको कहा कि चार्जर केबल थोड़ा सा वीक नहीं, बहुत ज्यादा वीक है, तो इशू इसमें चार्जिंग में भी है। मतलब क्या है समझिए, देखो मान लीजिए कि आपकी Watch की बैटरी 0% है अभी, ठीक है, तो फुल चार्ज आपको कराना है तो 100% होने में एटलीस्ट 3 आवर्स की टाइम लेता है। ये बहुत ही ज्यादा एक मेजर इशू है और साथ में इसमें आप फास्ट चार्जिंग यूज नहीं कर पाओगे, नहीं तो फिर ये जो Watch है ना खराब हो सकता है। मतलब इसके अंदर एक कार्ड ऐसा दिया गया है बॉक्स के अंदर कि आप इसमें जो है ना सुपर फास्ट चार्जर यूज नहीं कर पाओगे और टाइप सी यूज ना करो तो ही बेहतर है। सिर्फ और सिर्फ बेसिक एडेप्टर से या फिर लैपटॉप से चार्ज इसको किया जा सकता है और हेल्थ में कोई भी इशू नहीं आएगा। फिर नेक्स्ट बात करते हैं कि इसकी बैटरी लाइफ कितना है। देखो अगर आप इसको ऐसे ही डीप स्लीप कंडीशन में रखते हो, मतलब आप यूज नहीं कर रहे हो, तो ये एटलीस्ट 7 डेज तक यानी कि 7 दिन तक आपको बैटरी प्रोवाइड कर सकता है। और अगर इसमें आप कॉल्स वगैरह करते हो या फिर ब्लूटूथ वगैरह ज्यादा यूज करते हो तो मैक्सिमम ये 4 दिन तक जा सकता है। और प्रैक्टिकली मैंने क्या देखा, ऐसा ही कुछ देखा, क्योंकि 2 दिन मैंने यूज की, तो और भी एक वीडियो आएगा जहां पर मैं इसके ऊपर इन डेप्थ बात करूंगा, ठीक है। लेकिन ऐसा कोई मेजर इशू नहीं है, इशू चार्जिंग जो टाइम है ना उसमें है जो मुझे लगा, ठीक है। नेक्स्ट बात करते हैं फीचर्स की, और यहां पे बहुत सारे पॉइंट्स है, फीचर्स भर भर के दिया गया है प्राइस के हिसाब से। देखो इस Watch के साथ एक एप्लीकेशन कनेक्ट होता है जिसकी नाम है द फिट एप्लीकेशन, जो कि आईओएस या फिर आपकी जो प्ले स्टोर है ना वहां से आप डाउनलोड करके इस Watch को आप लोग मॉडिफाई कर सकते हो। हो गया काम। फिर उस ऐप के जरिए इसमें सभी के सभी चीज, जैसे कि नोटिफिकेशन, आपके स्मार्टफोन की जो नोटिफिकेशन है वो दिखेगा, जो आपकी म्यूजिक नोटिफिकेशन है वो भी दिखेगा, और साथ में इस प्राइस रेंज में आप कॉलिंग कर सकते हो, जो म्यूजिक है वो भी सुन सकते हो, सेंसर्स वगैरह दिया गया है, और साथ में जो स्पीकर दिया गया है साउंड भी हाई है, बहुत ज्यादा लो नहीं है, एकदम परफेक्ट साउंड दिया गया है। और साथ में जो यहाँ पे हेल्थ कंडीशन है ना वो भी दिखता है, जैसे कि आपके ऑक्सीजन मेजरमेंट या फिर हार्ट रेट या फिर स्लीपिंग टाइम, आप कितना पानी पिए हो, पूरा दिन आपको कितना पीना चाहिए, ब्रेथ इन ब्रेथ आउट, ये एक्सरसाइज, और साथ में 120 प्लस वर्कआउट मोड्स दिए गए हैं। अब बताओ कि इतना सारा कुछ दिया गया है, क्यों वन ऑफ द बेस्ट नहीं होगा जिस प्राइस के साथ ये आता है।
लेकिन दिक्कत क्या है, ये जो मैंने आपको फीचर्स बताया, फीचर्स तो बहुत सारा है, अलार्म है, टाइमर है, मतलब आपको जो भी चाहिए सारा कुछ इस प्राइस में आपको देखने के लिए मिल रहा है। लेकिन दिक्कत आ, किस जगह पे है, देखो पहली बात ये कि वॉल्यूम कंट्रोल नहीं होता है। आप इस Watch के जरिए आपकी जो म्यूजिक वॉल्यूम है ना उसको कंट्रोल नहीं कर पाओगे। सिर्फ और सिर्फ कॉलिंग स्क्रीन में जो कॉल्स की जो वॉल्यूम है ना उसको कंट्रोल कर पाओगे। और म्यूट दिया गया है, जब भी कॉल करोगे किसी को तो म्यूट होता है और जो स्पीकर है ना उसकी वॉल्यूम कंट्रोल होता है। कॉलिंग क्वालिटी क्या है, देखो कॉलिंग क्वालिटी परफेक्ट है, फाइव में से 3.8, ठीक है, मतलब ऑलमोस्ट परफेक्ट है। नॉइज वगैरह आपको ज्यादा सुनने के लिए नहीं मिलेगा, जो विक्टिम है जिसके साथ आप बात करोगे ज्यादा दिक्कत हमें सुनने के लिए नहीं मिलेगा। और हाँ, साथ में और एक चीज, जो डिजाइन, डिजाइन बहुत ज्यादा मैटर करता है। डिजाइन मैं कहूंगा स्पेशली स्किनी लोगों के लिए बहुत ज्यादा परफेक्ट है। देखो मैं स्किनी हूं और इस वजह से मैं हाथ में Watch यूज नहीं करता, यानी कि Watch मैं कभी भी नहीं पहनता। लेकिन इस Watch की जो डिजाइन है और जो साइज है ना स्किनी लोगों के लिए एकदम परफेक्ट है। चाहे आपके हाथ कितना भी पतला क्यों ना हो, ये एकदम परफेक्ट दिखता है और आपकी जो साइज है ना हाथ की उस हिसाब से ये परफेक्ट बनाया गया है। तो अगर आप स्किनी हो तो गो फॉर it, ठीक है। तो बॉडी बिल्ड और जो बेसिक फीचर्स है उसके मैंने आपको ओवरव्यू दे दी। लेकिन अब सवाल यह आता है कि आखिर प्राइस कितना है। देखो मुझे पे करना पड़ा 1399, मतलब कि 1400। अभी इसकी प्राइस है 1799। ये चेंज होता है और वेरी करता है टाइम टू टाइम किसी भी प्रोडक्ट की प्राइस की, ठीक है। लेकिन क्या आपको इस प्राइस में खरीदना चाहिए, यानी कि अट्ठारह सौ रुपए में, अभी के लिए अट्ठारह सौ रुपए है, मैं कोशिश करूंगा दिखाने की आपको, ठीक है। तो क्या इस प्राइस में इसको खरीदना चाहिए? तो मैं कहूंगा कि हाँ, आप इसको खरीद सकते हो। मैंने इसको प्रैक्टिकली दो दिन यूज करके देखा, उस हिसाब से अट्ठारह सौ रुपए भी उतना ज्यादा खराब डील नहीं है। और हाँ, अगर आप लोग थोड़ा सा इंतजार करते हो, आ, आप रैंडमली प्राइस वगैरह चेक कर रहे हो दो तीन दिन के बाद बाद, तो शायद आपको थोड़ा सा कम प्राइस में मिल जाए या फिर डिस्काउंट वगैरह लगा के आप लोग और भी बहुत कम प्राइस में इसको खरीद सकते हो। तो जिस प्राइस के साथ मैंने इसको खरीदा 1400, मैं कहूंगा फाइव में से 4.2। अभी जितने सारे मैंने शॉर्ट वीडियोस देखा, मैंने सच में गाइस ऐसा कोई इश्यूज वगैरह मैंने नहीं देखा। इन रियलिटी जो मेजरमेंट है ना वो भी परफेक्ट दिखाता है, चाहे आपके हार्ट रेट क्यों ना हो या फिर आपकी ब्रीदिंग वगैरह क्यों ना हो, परफेक्ट दिखाता है। ऐसा कुछ इश्यूज नहीं है, मतलब जो रिजल्ट है ना वो ऑलमोस्ट परफेक्ट आता है। हाँ, एक दो परसेंट की ऊपर नीचे हो सकता है, अगर आपके सेंसर के नीचे कुछ गंदा लगा है, ठीक है, तो शायद ऊपर नीचे हो सकता है, लेकिन ऐसा कोई इशू मुझे देखने के लिए नहीं मिला। तो इस पार्ट वन में मैंने आपको सारा कुछ एक्सप्लेन कर दी, और भी बहुत सारी चीजें हैं, अंदर की बातें, अंदर की कुछ फीचर्स मैं आपको दिखाने वाला हूं सेकेंड पार्ट में, और इन डेप्थ उसकी जो यूजेस है ना वो भी मैं आपको समझाने वाला हूं। तो जरूर चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और हाँ, लाइक जरूर कीजिए इस तरह की वीडियोस देखने के लिए। मैं मिलूंगा आपके साथ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।